हेलो दोस्तों, मैं उमा शंकर आपको अपना channel tricky by US GUPTA में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं 12th class का geography भूगोल का चैप्टर नंबर 8 परिवहन और संचार से रिलेटेड बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं। आज मैं आप लोगों को परिवहन और संचार से संबंधित चैप्टर को टॉपिक बाय टॉपिक बताने वाला हूं, इसीलिए आप वीडियो पर बने रहिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए होंगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब तथा दोस्तों में शेयर करना नहीं भूलेंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आप लोग को बताने वाला हूं परिवहन और संचार से संबंधित महत्वपूर्ण टॉपिक, वो भी टाइप बाय टाइप। साथ ही यह आपके फाइनल एग्जाम की परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसीलिए आप इसको लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि यह वायरल अति लघु उत्तरीय एवं दीर्घ उत्तरीय प्रश्न उत्तर इस चैप्टर से पूछे जाने हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर टेबल ऑफ कंटेंट देखते हैं, अर्थात आठवीं चैप्टर में हमको कौन-कौन से टॉपिक पढ़ना है उसके बारे में हम लोग यहाँ पर टेबल ऑफ कंटेंट के माध्यम से जानते हैं। तो सबसे पहले हमारा चैप्टर का नाम है परिवहन और संचार। इसके अंतर्गत हम लोग परिवहन और संचार के बारे में जानेंगे। सबसे पहले हम लोग परिवहन क्या है, इसके बाद परिवहन के साधन यह कितने प्रकार के होते हैं, जल परिवहन, स्थल परिवहन, वायु परिवहन, पाइपलाइन परिवहन को जानते हैं। इसके बाद हम लोग स्थल परिवहन से रिलेटेड प्रश्नों को जानेंगे। इसके बाद सड़क, राजमार्ग, कनाडा, यूरोप, रूस में परिवहन, चीन में परिवहन, अफ्रीका में परिवहन, भारत में परिवहन और इसके बाद सीमा सड़कें जानेंगे। साथ ही रेलवे के बारे में हम लोग विस्तार से जानकारी प्राप्त करेंगे। यूरोप में, रूस में क्या परिवहन उसके बारे में जानेंगे। उत्तरी अमेरिका में क्या परिवहन उसके बारे में जानेंगे। ऑस्ट्रेलिया में क्या परिवहन है उसके बारे में जानेंगे। दक्षिण अफ्रीका में, एशिया में, अफ्रीका में अंतर महाद्वीपीय रे, रेल मार्ग क्या है उसके बारे में हम लोग जानेंगे। साथ ही हम लोग पाइपलाइनों के बारे में जानेंगे, जल परिवहन के बारे में जानेंगे, समुद्री मार्ग क्या है उसके बारे में हम लोग जानेंगे, महत्वपूर्ण समुद्री मार्ग क्या है उसके बारे में हम लोग जानेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको बता रहा है भू भूसागरीय हिंद महासागर समुद्री मार्ग जानेंगे, केप ऑफ गुड होप समुद्री मार्ग जानेंगे, दक्षिणी अटलांटिक समुद्री मार्ग के बारे में जानेंगे। इसके बाद उत्तरी प्रशांत समुद्री मार्ग के बारे में जानेंगे, दक्षिणी प्रशांत समुद्री समुद्री मार्ग के बारे में जानेंगे। इसके बाद हम लोग तटीय नौवहन के बारे में जानेंगे, लहर क्या है उसके बारे में जानेंगे, लहरें स्वेज नहर क्या है, पैमाना नहर क्या है उसके बारे में जानेंगे। इसके साथ ही अंतर्देशीय जल सीमा जल जल मार्ग क्या है उसके बारे में जानेंगे, डेयूप डयूब जल मार्ग क्या है उसके बारे में जानेंगे, वोल्गा जल मार्ग क्या है उसके बारे में जानेंगे। इसके बाद मिसिस मिसिसिपी जल मार्ग क्या है उसके बारे में जानेंगे। इसके साथ ही वायु परिवहन के बारे में हम लोग जानेंगे विस्तार से। अंतर अंतर महाद्वीपीय वायु मार्ग क्या है, संचार क्या है, उपग्रह संचार क्या है, इंटरनेट का क्या है, इस सब के बारे में हम लोग यहाँ डिटेल से जानकारी प्राप्त करेंगे। तो चलिए अब हम लोग इसको इसके बारे में हम लोग टॉपिक बाय टॉपिक इसको देखते हैं, समझते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम लोग परिवहन और संचार के बारे में जानते हैं। परिवहन परिवहन मनुष्यों, जानवरों और विभिन्न प्रकार के वाहनों का प्रयोग करके व्यक्ति और सामानों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने की सेवा या सुविधा को परिवहन कहते हैं। अर्थात एक स्थान से दूसरे स्थान में ले जाने के लिए किसी वस्तु को या स्वयं एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने में जब उस वाहन का प्रयोग किया जाता है, अर्थात उस एक स्थान से दूसरे स्थान में जाने में जो वस्तु का हम उपयोग करते हैं उसी को हम लोग परिवहन कहते हैं। परिवहन का अर्थ ही होता है एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाना, अर्थात ये ले जाने वाली सुविधा को ही परिवहन कहते हैं। इसके बाद हम लोग देखते हैं परिवहन के साधन। तो परिवहन के साधन देखना है तो विश्व परिवहन के प्रमुख साधन भूमि, जल, वायु और पाइपलाइन परिवहन है। इसके माध्यम से हम एक स्थान से दूसरे स्थान तक वस्तुओं को ले सीधा ले जाते हैं। इसमें चलते हैं, देखते हैं जल परिवहन क्या है। तो जल परिवहन माल की अंतर्राष्ट्रीय आवाजाही को समुद्री माल वाहकों जहाज़ों द्वारा नियंत्रित किया जाता है। इसके बाद हम लोग देखते हैं स्थल परिवहन। सड़क परि परिवहन कम दूरी पर घर घर सेवाओं और वस्तुओं को पहुँचाने के लिए उपयोग किया जाता है क्योंकि यह सस्ता और तेज है। इसके साथ ही बताया गया है किसी देश के भीतर लंबी दूरी पर भारी मात्रा में भारी सामग्री के लिए रेलवे का प्रयोग किया जाता है। इसके बाद हम लोग देखते हैं वायु उच्च मूल्य, हल्के और खराब मौसम होने होने वाले सामान्य को वायु मार्ग से अच्छा ले जाया जाता है। अर्थात कोई सामान खराब होने से पहले या अगर उसमें समय लगने लगता है तो समय को बचाने के लिए वायु मार्ग का प्रयोग किया जाता है। इसके बाद हम लोग देख लेंगे पाइपलाइन। पाइपलाइन निर्बाध प्रवाह के लिए पानी, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस जैसे तरल पदार्थ और गैस के परिवहन के लिए पाइपलाइनों का व्यापक रूप से प्रयोग किया जाता है। अर्थात पाइपलाइन से इसे सामान मंगाए जाते हैं। इसके बाद हम लोग देखते हैं स्थल परिवहन। स्थल परिवहन जिसके अंतर्गत बताया गया है वस्तुओं और सेवाओं की अधिकांश आवाजाही ही भूमि पर होती है। दूसरा का पॉइंट हो जाता है पहिए के आविष्कार के साथ ही गाड़ियों का उपयोग महत्वपूर्ण हो गया। तीसरा का पॉइंट हो जाता है परिवहन में क्रांति अठारहवीं शताब्दी में भाप इंजन के आविष्कार के बाद हुई। चौथा पॉइंट हो जाता है पहली सार्वजनिक रेलवे लाइन 1825 ईस्वी में उत्तरी इंग्लैंड में स्कॉटटन और डॉर्लिंगटन के बीच खोली गई थी और इसके बाद रेलवे उन्नीसवीं सदी में सबसे लोकप्रिय और सबसे तेज परिवहन का रूप बन गया। इसके बाद हम लोग अगला पॉइंट देखते हैं भूमि परिवहन में नए विकासों में विकासों में पाइपलाइन और केबल ने केलवे केबलवे शामिल है। इसके साथ ही हम लोग देखते हैं सड़क। तो सड़क रेलवे की तुलना में कम दूरी के लिए सड़क परिवहन सबसे किफ़ायती है। सड़क मार्ग से माल परिवहन का महत्वपूर्ण बढ़ रहा है क्योंकि यह डोर टू डोर सेवा प्रदान करती है। बरसात के मौसम में कच्ची सड़कें चलने लायक नहीं रह जाती है और भारी बारिश और बाढ़ के कारण काफ़ी पक्की सड़कें भी उपयोग उपयोग योग्य नहीं रहती है। दुनिया की कुल योग्य सड़कों की लंबाई केवल लगभग पंद्रह मिलियन किलोमीटर है, जिसमें उत्तरी अमेरिका का हिस्सा तैंतीस प्रतिशत है। इसके बाद हम लोग देखते हैं राजमार्ग। राजमार्ग दूर के स्थानों के जोड़ने वाली पक्की सड़कें होती हैं। ये 80 मीटर चौड़े, जिनमें अलग अलग लेन, पुल और फ्लाईओवर है ताकि निर्बाध यातायात प्रवाह सुगम हो सके। इसके बाद अगला पॉइंट कहता है विकसित देशों में हर शहर और बंदरगाह शहर या राजमार्गों के माध्यम से जुड़ा हुआ है। इसके बाद बता रहा है दूसरे उत्तरी अमेरिका में, तो उत्तरी अमेरिका में क्या है? तो उत्तरी अमेरिका में राजमार्ग घनत्व लगभग 0.65 किलोमीटर प्रति वर्ग किलोमीटर है। प्रशांत तट, पश्चिमी तट पर स्थित शहर अटलांटिक तट पूर्वी पूर्व के शहरों से सबसे अच्छी तरह से जुड़ी हुई है। अब हम लोग देखते हैं कनाडा।
कनाडा कनाडा के शहर दक्षिण में मैक्सिको के शहरों से जुड़े हुए हैं। कनाडाई राजमार्ग ब्रिटिश कोलंबिया पश्चिमी तट में वैनकुवा वैंकूवर को न्यूफाउंडलैंड पूर्वी तट में सेंट जॉन्स सिटी से जोड़ता है। इसके बाद अलास्का राजमार्ग एडमोंटन कनाडा को एनकोरेज अलास्का से जोड़ता है। इसके बाद यहाँ बताया है यूरोप में यूरोप में बड़ी संख्या में वाहन और एक अच्छी तरह से विकसित राजमार्ग तट नेटवर्क है। रूस में उरल्स के पश्चिम पश्चिम में औद्योगिक क्षेत्र में एक सघन राजमार्ग नेटवर्क विकसित किया गया है। इसका केंद्र मास्को है। चीन में राजमार्ग सभी प्रमुख शहरों जैसे तसुंग तसु वियतनाम सीमा के पास है। शंघाई जो मध्य चीन के पास है। इसके बाद बताया गया है गुकांग झुओ दक्षिणी और बीजिंग उत्तर को जोड़ते हुए देश को पार करती है। अगर हम लोग अफ्रीका में देखते हैं तो एक राजमार्ग उत्तर में में अल्जीरियस को गिनी गिनी में कोनार्की से जोड़ता है। अगर हम लोग भारत में देखेंगे तो भारत में प्रमुख कस्बों और किसानों, शहरों को जोड़ने वाली कई राजमार्ग है। कन्याकुमारी को, बनारस को कन्याकुमारी से जोड़ने वाला राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या सात एन एच पचहत्तर, सॉरी एन एच सेवन देश में सबसे लंबी है, सबसे लंबी सड़क कहा गया है। हमारे चार महानगरों नई दिल्ली, मुंबई, बेंगलोर, चेन्नई, कोलकाता और हैदराबाद को जोड़ने के लिए स्वर्णिक चतुर्भुज जीक्यू या सुपर एक्सप्रेसवे चल रहा है। इसके बाद हम लोग देखते हैं सीमा सड़क। अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं के साथ बनी सड़कों को सीमा सड़क कहा जाता है। ये प्रमुख शहरों के साथ दूर दराजों के क्षेत्रों में लोगों को एकी एकीकृत करने और रक्षा प्रदान करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। लगभग सभी देशों में सीमांत गाँवों और सैन्य शिविरों तक माल पहुँचाने के लिए ऐसे सड़कें उपलब्ध है। अर्थात सीमा के पास पहुंचाना होगा तो हम लोग सड़क का ही प्रयोग करते हैं। इसके बाद हम लोग देखते हैं रेल।
रेल भारी माल और लंबी दूरी पर यात्रियों के लिए भूमि परिवहन का एक साधन है। यूरोप में यूरोप में विश्व का सबसे सघन रेल नेटवर्क है। बेल्जियम में प्रत्येक 6.5 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र के लिए एक किलोमीटर रेलवे का उच्चतम घनत्व है। इनमें से कई देशों में रेलवे यात्री परिवहन और माल ढोने का महत्वपूर्ण साधन है। लंदन और पेरिस में भूमिगत रेलवे महत्वपूर्ण है। इंग्लैंड के माध्यम में यूरो टनल ग्रुप द्वारा संचालित चैनल टनल लंदन को पेरिस से जोड़ता है। इसके बाद बताया है रूस में रूस में रेलवे देश के कुछ कुल परिवहन का लगभग नब्बे प्रतिशत हिस्सा उराल के पश्चिम में एक बहुत घने नेटवर्क के साथ है। इसके बाद यहाँ बताया है उत्तरी अमेरिका। उत्तरी अमेरिका में सबसे व्यापक रेल नेटवर्क है जो विश्व के कुल रे, रेल नेटवर्क का लगभग 40 प्रतिशत है। इसके बाद बताया है सबसे सघन सघन रेल नेटवर्क पूर्वी मध्य अमेरिका और सबसे सटे कनाडा के अत्यधिक औद्योगिक और शहरीकृत क्षेत्र में पाया जाता है। कनाडा में रेलवे सार्वजनिक क्षेत्र में है और सभी कम आबादी वाले क्षेत्रों में वितरित किए जाते हैं। इसके बाद हम लोग ऑस्ट्रेलिया में देखते हैं। ऑस्ट्रेलिया में पश्चिमी पूर्वी ऑस्ट्रेलिया राष्ट्रीय रेलवे लाइन पर्थ से सिडनी तक पूरे देश में चलती है। इसके बाद हम लोग देखते हैं न्यूजीलैंड के रेलवे मुख्य मार्ग से कृषि क्षेत्रों की सेवा के लिए उत्तरी द्वीप में है। इसके बाद दक्षिण अफ्रीका दक्षिण अफ्रीका में रेलवे नेटवर्क अर्जेंटीना के पम्पास और ब्राज़ील के कॉफ़ी उत्पादन क्षेत्र में सबसे सघन है, जो दक्षिण अफ्रीका के कुल मार्ग की लंबाई 40 प्रतिशत हिस्सा है। पेरू, बोलिविया, इक्वाडोर, कोलंबिया और वेनेजुएला में बंदरगाहों से आंतरिक तक छोटी सिंगल ट्रैक रेलवे लाइन है जिनमें कोई इंटर कनेक्टिव लिंक नहीं है। एशिया में एशिया में जापान, चीन, भारत के घनी आबादी वाले क्षेत्रों में रेल नेटवर्क सबसे घना है। अन्य देशों में अपेक्षाकृत रेल नेटवर्क रेल मार्ग है। अफ्रीका में अफ्रीका महाद्वीप में दूसरा सबसे बड़ा होने के बावजूद केवल चालीस हज़ार किलोमीटर रेलवे है, जिसमें केवल दक्षिण अफ्रीका में सोने, हीरे और तांबे की खनन गतिविधियों के एकाग्रस्त के कारण अठारह हज़ार किलोमीटर का हिस्सा है। इसके बाद हम लोग देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय महाद्वीपीय रेल मार्ग। अंतर्राष्ट्रीय महाद्वीपीय रेल मार्ग पूरे महाद्वीप में चलाई जाती है। इसके दोनों सिरों को जोड़ती है, जिसका निर्माण आर्थिक और राजनीतिक कारणों से विभिन्न देश दिशाओं में लंबे समय तक चलने की सुविधाओं के लिए किया जाता है। इनमें सबसे महत्वपूर्ण निम्नलिखित है। रूस का एक ट्रांस साइबेरियन रेलवे प्रमुख रेलमार्ग पश्चिम में सेंट पीटर्सबर्ग से पूर्व में प्रशांत तट पर व्लादिवोस्तोक तक मास्को, उफा, नोवोसिबिर्स्क, इरकुट्स्क, चिता और खाबारोव्स्क से होकर गुजरात गुजरता है। यह एशिया का सबसे महत्वपूर्ण मार्ग है और दुनिया में सबसे लंबा नौ हज़ार तीन सौ बत्तीस किलोमीटर डबल ट्रैक और विद्युतीकृत ट्रांस कॉन्टिनेंटल रेलवे है। इसके बाद कनाडा में ट्रांस कनाइडी कनाडाई रेलवे सात हज़ार पचास किलोमीटर लंबी रेलवे लाइन है, जो पूर्व में है हैलीफैक्स से प्रशांत तक वैंकूवर तक चलती है, जो मॉन्ट्रियल, ओटावा, विनिपेग और कैलगरी से होकर गुजरती है। अठारह सौ छियासी में बनाया गया है। यह क्यूबेक मॉन्ट्रियल औद्योगिक क्षेत्र को प्रेस प्रेयरी क्षेत्र के गेहूँ बेल्ट और उत्तर में शंकुधारी वन क्षेत्र से जोड़ता है। इसके बाद अगला पॉइंट है यूनियन और पैसिफिक रेलवे अटलांटिक तट पर न्यूयॉर्क को क्लीवलैंड शिकागो, होम हो ओमाहा, इनवास, ओगेनेंड और सैक्रामेंटो से जोड़ते हुए प्रशांत तट तट पर सैन फ्रांसिस्को से जोड़ता है। इस मार्ग पर सबसे मूल्यवान निर्यात अयस्क, अनाज, कपास, कागज़, रसायन और मशीनी है। इसके बाद हम लोग अगला देखते हैं ऑस्ट्रेलिया ट्रांस कॉन्टिनेंटल रेलवे महाद्वीप के दक्षिणी भाग में पश्चिमी तट पर पथ पथ से पूर्वी तट पर सिडनी तक पश्चिमी पूर्वी में चलती है। कलगुर्ली, ब्रोकन हिल और पोर्ट ऑगस्टा से गुजरते हुए एक अन्य प्रमुख उत्तर दक्षिण रेखा एडिलेड और एलिस स्प्रिंग्स को जोड़ती जोड़ती है और आगे और आगे ड्राविलियन ड्रबस लाइन से गुजरती है। इसके बाद अगला पॉइंट हो जाता है ओरिएंट एक्सप्रेस पेरिस में इस्तांबुल तक चलती है, जो स्ट्रासबर्ग, म्यूनिख, वियना वियना, बुडापेस्ट और बेलग्रेड से होकर गुजरती है। इस रेलवे लाइन मार्ग पर मुख्य निर्यात पनीर, बेकन, जई, शराब, फल और मस, मशीनरी है। इसके बाद हम लोग देखते हैं पाइपलाइन। पाइपलाइन निर्बाध प्रवाह के लिए पानी, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस जैसे तरल पदार्थ और गैसों के परिवहन के लिए पाइपलाइन का व्यापक रूप से प्रयोग किया जाता है। संयुक्त राज्य अमेरिका में उत्पादक क्षेत्रों में उपभोग क्षेत्रों तक तेल ले पाइपलाइनों का माध्यम घना नेटवर्क है। इसके बाद बताया है बिग इंच एक ऐसी प्रसिद्ध पाइपलाइन है जो मैक्सिको की खाड़ी के तेल के कुआओं से पेट्रोलियम को उत्तर पूर्वी राज्यों में ले जाती है। सभी माल ढुलाई का लगभग सत्तर प्रतिशत प्रति टन किलोमीटर संयुक्त राज्य अमेरिका पाइपलाइनों के माध्यम से किया जाता है। इसके बाद यहाँ बताया है यूरोप, रूस, पश्चिम एशिया और भारत में पाइपलाइनों का उपयोग तेल के कुओं कुओं, रिफाइनरियों और बंदरगाहों या घरेलू बाजारों से जोड़ने के लिए किया जाता है। इसके बाद हम लोग देखते हैं जल परिवहन। जल परिवहन सभी महासागर एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और माल की अंतर्राष्ट्रीय आवाजाही को समुद्री मालवाहक जहाज़ों द्वारा नियंत्रित करता है। जल परिवहन ऊर्जा लागत कम है। जल परिवहन को समुद्री मार्गों और अंतर अंतर्देशीय जल मार्गों में विभाजित किया जाता है। समुद्री मार्ग समुद्री मार्ग महा महासागर बिना किसी रख रखाव लागत के सब साथ सभी दिशाओं में चलने योग्य एक सुगम राजमार्ग प्रदान प्रदान करते हैं। विश्व के लगभग सभी बड़े देशों में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के लिए समुद्री मार्ग का प्रयोग किया जाता है। इसके बाद अगला पॉइंट है आधुनिक यात्री जहाज़, मालवाहक जहाज़, रडार, वायरलेस और अन्य प्रौद्योगिकी से पूर्ण होते हैं। इसके बाद हम लोग देखते हैं महत्वपूर्ण समुद्री मार्ग। इसके अंतर्गत उत्तरी अटलांटिक समुद्री मार्ग, यह उत्तरी पूर्वी संयुक्त राज्य अमेरिका और उत्तरी पश्चिमी यूरोप दुनिया के दो औद्योगिक रूपों से विकसित क्षेत्रों को जोड़ता है। विश्व का एक चौथाई विदेशी व्यापार इसी मार्ग से चलती है, इसीलिए यह दुनिया में सबसे व्यस्त और इसे बिग ट्रंक रूट कहा जाता है। इसके बाद हम लोग देखते हैं भूमांग भूसागरीय हिंद महासागर समुद्री मार्ग। यह समुद्री मार्ग पुरानी दुनिया के केंद्र से होकर गुजरती है। पोर्ट साई सईद, अदन, मुंबई, कोलंबो और सिंगापुर इस मार्ग के कुछ महत्वपूर्ण बंदरगाह है। इसके बाद हम लोग देखते हैं cap Cape of Good Hope समुद्री मार्ग। यह व्यापार मार्ग अत्यधिक औद्योगिकृत पश्चिमी यूरोपीय क्षेत्र को पश्चिमी अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिणी पूर्व एशिया और ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड की वाणिज्यिकी, कृषि और पशुधन अर्थव्यवस्था से जोड़ता है। इसके बाद हम लोग देखते हैं दक्षिणी अट अटलांटिक समुद्री मार्ग। अटलांटिक समुद्री मार्ग का पार एक, एक पार एक और महत्वपूर्ण मार्ग जो पश्चिमी यूरोपीय और और पश्चिमी अफ्रीका देशों को दक्षिण अफ्रीका में ब्राज़ील, अर्जेंटीना और उरुग्वे से जोड़ता है। दक्षिण अफ्रीका अमेरिका अफ्रीका में सीमित विकास और जन जनसंख्या के कारण इस मार्ग पर यातायात बहुत कम है। इसके बाद हम लोग देखते हैं उत्तरी प्रशांत समुद्री मार्ग। यह समुद्री मार्ग उत्तरी अमेरिका के पश्चिम तट पर स्थित बंदरगाहों को एशिया के बंदरगाहों से जोड़ता है। ये अमेरिका अमेरिका में स्थित बंदरगाहों Vancouver, Seattle, Portland, San Francisco और लॉस एंजिल्स को एशियाई में Yokohama, Kobe, Shanghai, Hong Kong, Manila और सिंगापुर से जोड़ता है। इसके बाद हम लोग देखते हैं दक्षिण प्रशांत समुद्री मार्ग। यह समुद्री मार्ग पैमाना पनामा नहर के माध्यम से पश्चिमी यूरोपीय और उत्तरी उत्तरी अमेरिका को ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और बिखरे हुए प्रशांत महासागरों से जोड़ता है। इसका मार्ग इस मार्ग का उपयोग हांगकांग, फिलीपींस और इंडोनेशिया तक पहुँचाने के लिए किया जाता है। इसके बाद हम लोग देखते हैं तटीय नौवहन। तटीय नौवहन लंबी तट रेखाओं के साथ परिवहन का एक महत्व सुविधाजनक साधन है, जैसे संयुक्त राज्य अमेरिका, चीन और भारत में। इसके बाद हम लोग देखते हैं नहरें। स्वेज और पैमाना दो महत्वपूर्ण मानव निर्मित नहरें या जल मार्ग है जो पूरब और पश्चिम दोनों दिशाओं के लिए वाणिज्य के प्रवेश द्वार के रूप में काम करती है। स्वेज नहर, इस नहर का निर्माण अठारह सौ उनहत्तर में मिस्र में उत्तर में पोर्ट सईद और दक्षिण में पोर्ट स्वेज के बीच भूमध्य सागर और लाल, लाल सागर को जोड़ने के लिए किया गया था। यह यूरोप को हिंद महासागर के लिए एक नया प्रवेश द्वार देता है और केप ऑफ गुड होप की तुलना में लिवरपूल और कोलंबो के बीच सीधे समुद्री मार्ग की दूरी को कम करता है। लगभग सौ सौ जहाज़ प्रतिदिन यात्रा करते हैं और प्रत्येक जहाज़ को इस नहर को पार करने में दस से बारह घंटे लगते हैं। पैमाना नहर, यह नहर पूरब में पूरब में अटलांटिक महासागर के को पश्चिम में प्रशांत महासागर से जोड़ती है। यह अमेरिका सरकार द्वारा पनामी सिटी और कोलन के बीच पनामा में बनाया गया है, जिसने दोनों तरफ आठ किलोमीटर क्षेत्र खरीदा और इसे नहर क्षेत्र का नाम दिया।
यह न्यूयॉर्क और सैन फ्रांसिस्को के बीच की दूरी को समुद्री द्वारा तेरह हजार किलोमीटर कम कर देता है। इसके बाद हम लोग देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय जल मार्ग। नदियाँ, नहरें, झीलें और तटीय क्षेत्र प्राचीन समय से महत्वपूर्ण जल जलमार्ग रहे हैं। अंतर्राष्ट्रीय जलमार्गों का विकास जलीय क्षेत्र की चौड़ाई और गहराई, जल प्रवाह में निरंतरता और उपयोग में आने वाली परिवार तकनीकी पर निर्भर है। रेलवे से प्रतिस्पर्धा, सिंचाई में पानी के उपयोग के कारण पानी की कमी और नदी मार्ग के खराब रखरखाव के कारण नदी मार्गों का महत्वपूर्ण कम हो गया। अब देखते हैं हम लोग राइन जल मार्ग। राइन नदी जर्मनी और नीदरलैंड से होकर जाती है, बहती है। यह जलमार्ग दुनिया में सबसे अधिक इस्तेमाल किए जाने वाले जलमार्ग है। यह Switzerland, France, German, France, Belgium और नीदरलैंड के औद्योगिक क्षेत्रों को उत्तरी अटलांटिक समुद्री मार्ग से जोड़ता है। इसके बाद हम लोग देखते हैं डेन्यूब जलमार्ग। यह महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय जलमार्ग पूर्वी यूरोप की सेवा करता है। डेन्यूब नदी ब्लैक फॉरेस्टर से निकलती है और कई देशों से होकर पूरब की ओर बहती है। गेहूं, मक्का, इमारती लकड़ी और मशीनी मशीनरी कुछ महत्वपूर्ण वस्तुएँ इनका परिवहन इस जलमार्ग द्वारा किया जाता है। इसके बाद हम लोग देखते हैं वोल्गा वोल्गा जलमार्ग। रूस में बड़ी संख्या में विकसित जलमार्ग है। इनमें से वोल्गा सबसे महत्वपूर्ण है। यह ग्यारह हजार दो सौ किलोमीटर का नौगम्य जलमार्ग प्रदान करता है। कैस्पियन सागर में जाता है। वोल्गा मास्को नहर से मास्को क्षेत्र से और गोंगा डॉन नहर को काला सागर से जोड़ती है। इसके बाद हम लोग देखते हैं मिसिसिपी जलमार्ग। मिसिसिपी ओ ओहियो जलमार्ग संयुक्त राज्य अमेरिका के अंतर्राष्ट्रीय मार्ग को दक्षिण मैक्सिको की खाड़ी से जोड़ता है। इस मार्ग से बड़े स्टीमर मिनियापोलिस तक जा सकते हैं। अब हम लोग देखते हैं वायु परिवहन।
हवाई परिवहन परिवहन का सबसे तेज साधन है, लेकिन यह बहुत महंगा है, इसीलिए यात्रियों द्वारा केवल लंबी यात्रा की यात्रा के लिए इसे प्राथमिकता दी जाती है। दुर्लभ क्षेत्रों तक पहुंचने का यही एकमात्र साधन है, अर्थात दुर्लभ मतलब दूर क्षेत्रों में पहुंचने का एकमात्र यह सबसे आसान साधन है। हवाई अड्डों का निर्माण भी बहुत महंगा है और अत्यधिक औद्योगिक देश, देशों में अधिक विकसित हुई है। यहाँ यातायात की एक बड़ी मात्रा है। आज दो ढाई सौ से अधिक वाणिज्यिक एयरलाइंस दुनिया के विभिन्न हिस्सों में नियमित सेवाएं प्रदान करती है। इसके बाद हम लोग देखते हैं अंतर महाद्वीपीय हवाई मार्ग। उत्तरी गोलार्ध ने मांग के कारण अलग मार्ग विकसित किए हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका में साठ प्रतिशत यातायात है। New York, London, Paris, Amsterdam, Frankfurt, Rome, Moscow, Dubai, Doha, Tokyo, San Francisco, Delhi, Mumbai, Singapore, Sydney, Hong Kong हवाई मार्गों के लिए प्रमुख बिंदु है। अफ्रीका, रूस के एशियाई भाग और दक्षिण अफ्रीका में हवाई सेवाओं की मुख्य की कमी है। विरल जनसंख्या, सीमित भूभाग और आर्थिक विकास के कारण दक्षिण गोलार्ध में 10 से 35 अक्षांशों के बीच सीमित हवाई जहाजें हैं। अब हम लोग देखते हैं संचार। मानव ने लंबी दूरी के संचार के विभिन्न तरीकों का इस्तेमाल किया, जिससे टेलीफोन और टेली टेलीफोन और टेलीग्राम महत्वपूर्ण है। आज अभूतपूर्व विकास ऑप्टिक फाइबर केबल्स OFC के उपयोग के कारण संभव हुआ है। ये बड़ी मात्रा में डाटा को तेज़ी से सुरक्षित रूप से प्रसारित करने की सुविधा देता है। अब हम लोग देखते हैं उपग्रह संचार। वर्तमान में इंटरनेट सबसे महत्वपूर्ण इलेक्ट्रॉनिक नेटवर्क है। संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय अनुसंधान का पीड़ा उठाने के बाद 1970 के दशक से यह और ज़रूरी हो गया है। मानव निर्मित उपकरण उपग्रह विश्व के सुदूर कोनों को जोड़ती है। इन ग्रहों की वजह से संचार के समय और कीमतों दोनों में कमी आई। भारत ने भी उपग्रह विकास में काफ़ी प्रगति की। इसके बाद यहाँ बताया गया है आर्यभट्ट को को उन्नीस अप्रैल उन्नीस सौ नवासी को भास्कर वन को सत्रह सौ नवासी में और रोहिणी को 1980 में लॉन्च, लॉन्च किया गया था। भास्कर वन को किया गया था, इसके बाद इसको किया, ये अठारह सौ नब्बे ईस्वी में किया, लॉन्च किया गया। 18 जून उन्नीस सौ इक्यासी को एयरलन, एरियन रॉकेट के माध्यम से Apple Ariane, Ariane passenger payload experiment launch किया गया। भास्कर चैलेंजर और इनसैट बी ए वन बी ने भारत में लंबी दूरी के संचार टीवी रेडियो को बहुत महत्वपूर्ण प्रभाव दिया। अब हम लोग देखते हैं इंटरनेट। इंटरनेट एक साथ जुड़े कंप्यूटरों को जाल को इंटरनेट कहा जाता है। इंटरनेट बढ़ते उपयोगों के कारण ईमेल, ई कॉमर्स, ई लॉगिंग और ई गवर्नेंस का प्रभाव पड़ा है। इंटरनेट एक ऐसा माध्यम है, इसे हम लोग नौ पसान नौ माध्यम भी कहते हैं। इस यह माध्यम से हमें कोई भी चीज़ों को हम देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, सुन सकते हैं। यह सबसे बहुत ही आसान माध्यम है। आजकल यह माध्यम बहुत ही महत्वपूर्ण हो गया है। आई होप यह वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अपने दोस्तों में शेयर करना नहीं भूलेंगे। फिर मिलेंगे नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, बेस्ट ऑफ लक।